कि मित्रों भी आप सबने कि सम्राट पिठ्थी विराच काये के हाँ पर अब ये फिल्म रिलीज नहीं हुई है लेकिन उसका एक सो यहां पर देखा है अपने अभिनों से प्रख्याद अभिनेता स्री अक्षय कुमार जी ने अभिनों को जिस रूप में पांध करके नकिवल अपने अभिनों के माध्यम से बलकि भारत के अथीद को जोड़ करके जिस एक फिल्म को हम सब के सामने आजादी के अमरित महत्सो वर्स में प्रस्तुत किया है मैं इसके लिए इस फिल्म के जो निर्देशक है अक्षय कुमार जी को चंद्रप्रकास दिवेदी जी को अभिनेत्री सुसी मानसी चिलर जी को और सभी कलाकारों का हिर्दै से अभिनंदन करता हूँ मुझे कई वर्सों के बाद किसी फिल्म को देखने का उसर प्राप्त हुआ है समय भी नहीं रहता है लेकिन अक्सर मेरे मंत्री मंडल के सहयोगी इस प्रकार की फिल्मों को बड़ा पसंद करते थे तो वह लोग कहते थे कि कुछ ऐसा उसर हो लेकिन आप सब जानते हैं कल आधने प्रधान मंत्री चीवी और आधने राश्ट पती चीका वे उत्तर प्रदेश दोरा है रेक साथ दोनों का एक चीके कारिक्रम है मैं उसी कारिक्रम की तैयारी देखने के लिए प्रातकाली चला गया था मेरा प्रियास था कि मैं साड़े ग्यारा वज़े तक यहां पहुँचूंगा मुझे कुछ देरी भी लेकिन मुझे प्रसंता है कि आप सब ने पूरी धैरे के साथ पूरी तैन्वेता के साथ हमारे इन कलाकारों के इध्यास को चोड़ने के इस कारिक्रम के साथ आप सब जुड़े रहे हैं मैं जब कानपुर दिहात में था तो मेरे साथ महाँ पर मेरे सयोगी मंत्री सिराके सचान महाँ पर थे तो कि जब मैं चलने के लिए हुआ तो उनने कास आज आपने फिल्म देखने के लिए हमें पहली बार कहा और आप फिल्म महाँ को चले मिरे साथ में कान सब जुड़े खेंदे और मुझे लगता है कि बहुत अच्छी फिल्म बनाई है परिवार के साथ लोक देख सकते हैं मनुरंजन भी है और इत्यास भी इसके साथ जुड़ा हुआ है और ये फिल्म बहुत कुछ हमें इस बात के लिए प्रेरित करती है कि अतीद के वगर वर्तमान नहीं होता है और अतीद की कौन से ऐसी गलतियां है जिन गलतियों का परिमार्जन लगातार 75 वर्सों से हम करते है अब आजादी के अम्रित महत्सों वर्स में आये है मित्रों 75 वर्स का एक कालखंड हम सब के लिए चिंतन का कालखंड है आत्माव लोकन का कालखंड है और आगामी 25 वर्स के अम्रित काल का जो आवहन आदिने प्रधानमंत्रीची ने किया है इन 25 वर्सों में हमें भारत को कहां लेके जाना है इस पर अभी से कारियोजना बनाकर कुसे लागू करने का एक प्रियास हम सब के अस्तर पर होना चाहिए राश्ट उत्थान का जो अभिहान है इस राश्ट येक्यमें हम सब के अपनी फूमिका होगी कला अपने अपने एक प्रतिवा होती है ये स्वर्प्रदत एक विशिष्ट प्रतिवा होती है और उस कला को अभी इस संब्राट प्रतिवराज की रूप में इस फिल्म के माध्यम से इस देश के प्रख्याद अभिनेता से अक्षे कुमार जी की इस अभिनों के माध्यम से हम सब ने इस फिल्म के माध्यम से देखा है मैं यहाँ पर अक्षे कुमार जी का इस फिल्म के जो डारेक्टर है शिचंदर प्रकास दिवे दीजी आपने उनके कारे को इससे पहले चानक की असले से सीरियल के मात्यम से भी देखा है और ही अमने तमाम ऐसे कारिक्रम जो हमें राज्टियता के साथ जोड़ता उस कारिक्रमों के मात्यम से हम लगाता रिसका उन्हों करते रहे हैं आज वे स्वेम भी यहां पर उपस्तित्वें हैं और सुसी मानसी जी इससे पहले भी भारत माता की इन कलाकारों ने आदने प्रधानमंत्री जी क्या आउभान पर एक आम जन्वानस से चुड़ी भी तमाम विस्यों को लेकर के फिल्मों का निर्माण किया ये फिल्में वास्तों में क्यों मनुरंजन के साधन मात्र नहीं हैं लोग जागरुकता के भी राश्टी पिर्णा के भी और समाज को एक नई दिसा देने के भी मात्यम बन सकते हैं यह अक्षे कुमार जी ने और उनकी पूरी टीम ने समय समय पे किया है मैं आज की इस उसर पर अपने उत्तरप्रदेश वास्यों की और से आपकार आपकी पूरी टीम का हिर्दे से अभी नंदन करता हूं और विश्वास करता हूं कि फिल्म है बहुत सीग्र यहां पर हमारी पीच में आएगी उत्तरप्रदेश वास्यों और देश्वास्यों देखेंगे उत्तरप्रदेश में इसकों टैक्स फ्री करने के भी और उन अस्थलों के बारे में लोगों के मन में एक चागरुपता भी पैदा होगी तो स्वाभाई ग्रूप से आज हमारा कन्योच इत्र के साथ साथ गोवर के साथ भी जुड़ रहा है स्वाभाई ग्रूप से कन्योच को जानने और अन्य उत्तरप्रदेश की उन सभी अस्थलों के बारे में जानने का एक उसर भी प्राप्त होगा मैं सौसर पर एक बार फिर से इस पूरी फिल्म के साथ जुड़े भे अक्षे कुमारची मानसी और उनकी पुरी टीम का मैं उत्तरप्रदेश वास्यों की ओर से उत्तरप्रदेश सरकार की ओर से हिरदे से बिनंदन करता हूं विश्वास करता हूं कि इस प्रकार की रसनात् से समाज को चागुरूप करने समाज को एक नई प्रदान करने का वा निरंतर प्रियास करेंगे उत्तरफदेश आसन उनके पूरे कार्यक्रम के साथ सदेव सकारात्म करूप से उनका सहयोग करने के लिए ततपर होगी मैं एक बार फिर से आप सभी में पुड़ी धैरे के साथ इस फिल्म को देखा है मैं आपका भी हिर्दे से स्वागत भी करता हूँ आपको हिर्दे से धन्यवाद भी देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद चेहरे सर एक जन्माद एक उत्पाद के हमारे कुछ प्रॉड़क्ट माने मुपंजी इवेंट रहेंगा है लोगन्यवाद